और इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं maghi Purnima kab ki hai. मैं निवेदन करना चाहूँगा दान पुण्य के लिए और पर्व के लिए जो यह पूर्णिमा है वो 24 तारीख की है और जो व्रत करते हैं पूर्णमासी का, माताएं व्रत करती हैं वो 23 तारीख को है, क्योंकि 24 तारीख को फिर रात को पूर्णिमा नहीं होगी। 23 तारीख को क्योंकि व्रत पूर्णिमा में चंद्र दर्शन होता है, इसलिए व्रत पूर्णिमा 23 तारीख को है। और जो पर्व की जो पूर्णिमा स्नान इत्यादि की पूर्णिमा है वह है 24 तारीख को। जो आप सत्यनारायण भगवान की कथा सुनते हो वो भी 24 तारीख को है। ब्राह्मण भोजन वाली भी 24 तारीख को ही पूर्णिमा है। वैसे 23 तारीख 24 तारीख ये दोनों ही दिन अपने आप में बड़े अद्भुत हैं। पूर्णिमा का व्रत बेटियों के लिए, बहनों के लिए, माताओं के लिए बहुत कल्याणकारी है, जिसमें मैंने पूर्व में भी बहुत बार इस पूर्णिमा को लेकर के मैंने आपको निवेदन किया है। इसलिए पूर्णिमा का व्रत हर प्रकार से घर में समृद्धि बढ़ाता है, बहुत आनंद, बहुत सुख, संतति की वृद्धि के लिए, यहाँ तक कि यह व्रत इष्ट दर्शन में भी बहुत ज़्यादा सहायक होता है। तो ये पूर्णिमा का व्रत बहुत ज़्यादा, जैसे एकादशी मैया का व्रत, एकादशी माता के व्रत के बाद में यदि दूसरे नंबर पर कोई व्रत है तो वह पूर्णिमा का ही व्रत है। इस व्रत को करने से लोग क्रोध जीत लेते हैं, कामनाओं को जीत लेते हैं। पूर्णिमा का व्रत करने से शरीर में कभी कुष्ठ रोग नहीं होता। इस व्रत की इतनी बड़ी महिमा है, और वो भी magh ki Purnima। magh मेला इस समय बिल्कुल भरा हुआ है, कल्पवास करते हैं, दुनिया भर से महात्मा लोग यहाँ चल करके आते हैं और इस स्थान का दर्शन करते हैं। माघ पूर्णिमा के दिन सुबह अपनी बाल्टी में थोड़ा गंगाजल डाल करके आप बिल्कुल स्नान कीजिएगा, इससे आप बिल्कुल भी न चूकें। इस दिन दान पुण्य, इस दिन आप अवश्य में कुछ दान पुण्य, कुछ विशेष गौ माता के लिए हरा चारा इत्यादि जहाँ जैसे आपसे बनता है जरूर करें। इसमें ब्राह्मणों को जिमाने की अपने आप में बहुत बड़ी महिमा है। इसमें वस्त्र दान की बहुत बड़ी महिमा है। मुझे आज भी ध्यान है, 2 साल पहले चित्रकूट हमें एक ट्रक भर के लेकर के गए थे वस्त्रों का, कपड़ों का, और उस समय भी ये maghi Purnima थी, magh ki Purnima थी। और इस पूर्णमासी में वस्त्रदान की भी अपने आप में एक बहुत बड़ी महिमा है। वस्त्र हमेशा आयुष देता है, परिवार की उम्र को लंबा करता है, ऊंचा करता है।